आज हम आपको ये जो आध्यात्मिक प्रक्रिया होती है और आपको उसके ऊपर में जो संभ्रमित किया जाता है उसकी जानकारी देना चाहते हैं, है ना। इसमें बहुत कुछ कर्मकांड संस्कृति में दिए है। आप लोग श्रद्धा और विश्वास के साथ में आपको उसको पालन करने को कहा जाता है। अल्टीमेटली ये क्या है, ये तो आपके mind को कंडीशनिंग करना है एक किस्म से, है ना। जो कुछ भी अपना लाइफ चलता है वो mind के आधार पर चलता है और mind को संस्कारित कर दिया तो उसका आपको रिजल्ट भी मिलता है। आपको ये पूजा पाठ में एक किस्म का संकल्प धारण करने को चाहते हैं, बताते हैं, है ना। और पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ में वो क्रिया आपको करने को लगाते, उसके कारण आपका mind जो है वो कंडीशन हो जाता और कुछ दिनों के बाद में आपने जो संकल्प किया है, है ना, वो सिद्ध भी हो जाता है। तो ये पूरा मनोविज्ञान है एक किस्म का, शरीर का मनोविज्ञान है। mind बहुत ही सबटल रहता है, बहुत ही सूक्ष्म रहता है और उसके ऊपर में जो कुछ भी अपन धारणा धारण कर लेते उसी हिसाब से आपको लाइफ में प्रत्यय भी आता है। तो आध्यात्मिक धर्मकांड क्या है, आध्यात्मिक कर्मकांड क्या है, ये तो एक किस्म की आपको mind को कंडीशन करने की प्रक्रिया है। सारे दुनिया में जो चल रही है, दुनिया जो चल रही है, ये पूरी बुद्धि के भ्रम से चल रही है। तो हमारा कहना ये है कि ये कर्मकांड का फॉलो करने के बजाय यदि आपकी बुद्धि आप जागृत करोगे, आपका इंटेलिजेंस यदि जागृत करोगे तो आपका लाइफ बहुत ही सुसह्य हो जाता है। और ये लाइफ सुसह्य होने के लिए आपके शरीर में जो चेतना अवस्था है और mind जो धारण कर लेता है, है ना, तो वो आपके इंटेलिजेंस से आपने उसका निर्णय लेके, है ना, सही क्या है जानना चाहिए, मानना चाहिए कि ये जो वैश्विक एनर्जी है, वैश्विक शक्ति जो है, यही आपके देह को सदैव चलाती रहती है, आपका रक्षण भी करती रहती है। आप में आपका विश्वास और कॉन्फिडेंस यदि जागृत कर दिया तो ये कर्मकांड करने की भी आपको जरूरत नहीं होती। बहुत सारी विधियों के ऊपर में एक किस्म का व्यवहार तैयार हो गया है और व्यवहार के कारण में कभी कभी आप लोग आपत्ति में भी आते हैं। बहुत सारे धर्मगुरु आपको उनको फॉलो करने का लगाते, तो आप क्या करते, आप श्रद्धा और विश्वास के साथ उनके साथ में जुड़ जाते हैं और उन्होंने जो कुछ भी आपको आचरण करने को लगाया वैसा आप ब्लाइंडली फॉलो करते। ये पूरा खेल जो है ये mind का ही है और आप mind को स्टेडी बनाइए, निर्णयात्मक स्थिति पे लाने के लिए आपकी बुद्धि को जागृत कीजिए और आपकी बुद्धि जो कुछ है वो आपका कर्ता धर्ता सर्वकर्ता है, वही आपका भगवान है। तो आप अपनी बुद्धि को जागृत करके, है ना, विश्लेषण करके सही ढंग का निर्णय लेना सीख लेंगे तो आपका लाइफ बहुत सुसह्य हो जाएगा, ऐसा हमें कहना है। आज हमने जो कुछ भी देखा, बहुत घरों में ऑनलाइन पूजा पाठ चलते हैं, है ना। पूजा पाठ का विधि हमने देखा, ऑब्जर्व किया, तो उसमें कुछ नहीं है, उसमें सिर्फ आपकी मनोवैज्ञानिक क्या जान के उसके ऊपर में उन्होंने कर्मकांड करके आपको वो भूल भुलैया में गुमराह कर रहे हैं। आपकी जैविक शक्ति जो है वो mind और चेतन अवस्था के साथ में चलती है। आप अपने mind को परिपक्व बनाइए, बुद्धि को परिपक्व बनाइए, जागृत हो जाइए। क्या आप स्वयं आपके क्रिएटर हो, आप जो चाहोगे वो कर सकते हैं। आप अपना खुद के ऊपर का भरोसा और कॉन्फिडेंस जागृत कीजिए।
श्री अम्मा भगवान से दीक्षा ग्रहण करेंगे।
ये वैश्विक शक्ति सिर्फ कर्मकांड करने वालों के पीछे नहीं आती, सबके साथ देती है, सदैव साथ देती है।
सभी मुद्रा में रखते हुए अम्मा भगवान से दीक्षा मांगेंगे, दीक्षा मांगेंगे, संपूर्ण ऐश्वर्य का आशीर्वाद अपनी मांगेंगे।
आप भरोसा करना चाहिए कि मेरे को चलाने वाला जो कुछ भी ईश्वर परमेश्वर, जो कुछ भी परमात्मा है, वही मेरा तारक है, वही मेरा कारक है, वही मेरा रक्षक है, वही मेरा भक्षक है। आप जानिए, आप स्वयंभू स्वतंत्र एक यूनिट हो, निसर्ग की देन है, आपको ये गिफ्ट मिला है शरीर, आप ये शरीर को चलाना सीखिए। हाँ, यदि आपने खुद का विश्वास जागृत कर लिया, कॉन्फिडेंस जागृत किया, मन की एकाग्रता बढ़ाई, तो आप सभी चीजें प्राप्त कर सकते हैं, ये मैं दावे से कहता हूँ। धन्यवाद। आप हमसे जुड़े रहिए और आगे के कार्यक्रम के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जानकारी प्राप्त कर लीजिए। धन्यवाद।